Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत इजी और डिफरेंट popsicle जो बनाना भी बहुत आसान है और इसका टू कॉम्बिनेशन जो है वो बहुत अच्छा लगता है। खट्टा मीठा कॉम्बिनेशन जो है वो बहुत अच्छा लगता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले ये सबसे पहले मैंने पल्स चॉकलेट ली है। ये पच्चीस पल्स चॉकलेट है, इसे हम मार्केट में आती हैं वो चॉकलेट ली है और इसके सारे रैपर्स खोल कर मैं एक बाउल में इसके सारे रैपर्स खोल लेती हूँ। इसी तरह से हम सारे रैपर्स को खोल खोल कर, देखिए मैंने सारे जो टॉफ़ीज़ जो हैं वो ऐसे खोल कर, उसके बाद जो मोटल और पिस्टल आता है ना, जिससे हम अदरक को कूटते हैं, उस पर हम इसे डालेंगे और इसका एक महीन पाउडर बनाना है। धीरे धीरे से आप इसे कूट कर मिक्सी में भी इसे ग्राइंड कर सकते हैं। अच्छे से इसे क्रश करना है, तो इसे हम ऐसे ही करते हुए अच्छे से क्रश करेंगे और एकदम पाउडर फॉर्म बनाना है। देखिए इस तरह का होना चाहिए ये, बस सिंपल है, इसमें और कुछ नहीं करना है। अब हमें, अब मैं इसमें एक गिलास पानी डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो इसका जो फ्लेवर है ना वो कम हो जाएगा, इसलिए आप फिर अंदाज से पानी डालिएगा। और दो चम्मच शक्कर थोड़ा सा और मीठा करने के लिए। उन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। और ये जो गुठलियाँ दिख रही हैं ना आपको, आप इसे मिक्सी में भी अच्छे से चला लेंगे तो जल्दी हो जाएगा। इसे हम साइड में रखते हैं। अब मैंने एक कटोरी ली है, उसमें मैंने एक कप दूध लिया है, उसमें दो चम्मच मलाई भी है, जो फ्रेश मलाई होती है ना दूध पे वो लिया है, और दो चम्मच शक्कर डाल देते हैं। और सब अब इसमें मैं थोड़ा सा पिंच ऑफ फूड कलर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल स्टेप है, नहीं तो वाइट वाइट रहेगा वो भी अच्छा लगेगा। आप डालेंगे तो दो कलर्स में अच्छे लगेंगे। ये सिंपल है, आप इसमें दूध पाउडर भी डाल सकते हैं। आप सब चीज़ों को अच्छे से मिलाइए और अगर आप और क्रीमी करना चाहते हैं थोड़ा सा ब्रेड क्रम डाल दीजिए तो ये और अच्छी हो जाएगी। एकदम मटकी कुल्फ़ी जैसी नीचे का जो लेयर है वो आपको मटकी कुल्फ़ी जैसा फ्लेवर आएगा। अब इसको मिक्सी में चलाकर साइड में रख दीजिए। देखिए अब हम इसमें मिक्सी में चलाएंगे तो ये हमारी जो क्रीम है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाएगी। अब मैंने चार डिस्पोज़ल कप लिए हैं और ये आप इस पर आइसक्रीम मोल्ड्स में जमा सकते हैं। मैंने ये यूज़ किया है। इसे हाफ हाफ अभी हमें फिल करना है और हाफ में हम वो जो हमने स्ट्रॉबेरी कलर का जो दूध बनाया है ना उसको हम इसमें मिक्स करेंगे। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए कम से कम तीन चार घंटे के लिए रख देंगे फ्रीजर में। तीन चार घंटे के बाद हम देखेंगे कि ये अच्छे से सेट हुई कि नहीं। सेट होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप सेकंड लेयर बना पाएंगे, नहीं तो ये इसमें मिक्स हो जाएगी। चलिए देखते हैं। ये देखिए हमारी तीन चार घंटे हो गए। अब हमने इसे हाफ पोर कर दिया। देखिए हल्की हल्की सेट हो गई है। इसी टाइम पे हम अपने सारे मोल्ड्स फुल करेंगे और इसे ओवरनाइट के लिए रख देंगे। देखिए ओवरनाइट रखने के बाद ये अच्छे से सेट हो गई है। मैं इसके सारे एल्यूमिनियम फॉइल्स जो हैं वो रिमूव कर देती हूँ। देखिए अच्छे से सेट हो गई है ये।
ये आप आइसक्रीम स्टिक भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने क्या किया, एक कप लिया है और इसमें हल्का सा इसे डिप करेंगे, ये जल्दी से इससे निकल जाएगी और अपने हाथों से अच्छे से रब करेंगे और देखिए ये ईज़िली निकल जाएगी। अब अब दूसरी वाले को ये ऐसे भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना ये टू कलर्स में। आप इसे हाफ़ हाफ़ भी बना सकते हैं। मैंने इसे थ्री फोर्थ करके बनाया था, आप इसे हाफ़ हाफ़ भी कर लेंगे तब भी अच्छी लगेगी। अब सेकंड वाली देखिए ईज़िली निकल गई। इसी तरह से मैं सबको डीमोल्ड कर लेती हूँ और देखिए कितनी यमी लग रही है ना ये। ये देखने में जितनी अच्छी है ना उससे ज़्यादा अच्छी है खाने में है। आप अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो please like, subscribe and share to my channel. मैं यूँ ही आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी लाती रहूँगी और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिएगा कि आपको ये पल्स popsicle कैसे लगी। ये बिल्कुल न्यू है, आपको ज़रूर अच्छी लगी।